जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये मैं आपको बताता हूँ कि आप कितनी ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, बस आपको OPTIONS का यूज़ करना होगा। ठीक है, आपको दिया गया income of A is forty five percent more than B. B की हमने इनकम मान ली सौ, ए की इनकम है फोर्टी फाइव परसेंट मोर, तो ये हो गई वन फोर्टी फाइव। और आपको जो सी की इनकम दी गई है, income of C sixty percent less than sum of A and B, तो जो सी की इनकम है वो है forty percent of sum of A plus B. ठीक है, अब हम देखते हैं कि ए और बी की इनकम का सम क्या हुआ, वो two forty five, two forty five का आपने निकाला फोर्टी परसेंट, तो ये आपके पास फोर्टी, फोर्टी नाइन और नाइन्टी एट बस। अब आपको आगे सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, बट मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि क्वेश्चन में आपको आगे क्या क्या दिया गया है। The income of D is twenty percent more than C, जो डी की इनकम है वो है ट्वेंटी परसेंट मोर देन सी, और डिफरेंस ऑफ बी और डी है वन थ्री टू जीरो। आपको इनकम निकालना है सी का। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप ट्रेडिशनली इसको सॉल्व कर लेते तो ये कितना बड़ा हो जाता। आप पहले निकालते डी की इनकम, डी की इनकम होती ninety eight plus twenty percent of C, तो ये हुआ आपके पास नाइनटीन पॉइंट सिक्स, तो ये हुआ आपके पास एक सौ सत्रह दशमलव छः, और आपको दिया गया है वन थ्री टू जीरो जीरो है डिफरेंस आपका बी और डी का, तो ये हो गया बराबर सेवनटीन पॉइंट सी। फिर आप निकालते इसमें सी की वैल्यू, तो आप इसको मल्टीप्लाई करते नाइन्टी एट से। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये क्वेश्चन आप सिर्फ ऑप्शन की मदद से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आपने देखा कि आपसे क्या पूछा गया है, इनकम ऑफ सी, और सी क्या है आपका 98, तो कहीं ना कहीं हम निकालेंगे 98 के मल्टीपल्स, तो आया two into seven into seven, तो मतलब जो आपका आंसर होगा उसमें डेफिनेटली आपको सेवन का एक ना एक मल्टीपल तो मिलेगा। अब आप OPTIONS में देखते हैं कि आपको सेवन का मल्टीपल कहाँ मिल रहा है। सेवेंटी फाइव हंड्रेड सेवन का मल्टीपल होता है? नहीं। सात पैंतीस होता है? येस। सात पच्चीस नहीं होता है। सेवेंटी टू हंड्रेड नहीं होता है। तो सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर बी ऐसा है जो कि आपका सेवन का मल्टीपल होता है, तो ये डेफिनेटली आपका सही आंसर होगा। अब आप देखेंगे यहाँ पे कि one three two zero zero divided by seventeen point six into ninety eight करना है आपको, तो ये कितना कॉम्प्लेक्स हो सकता है आपके लिए। लेकिन क्योंकि आपने देखा यहाँ पे 98 से मल्टीप्लाई करना है तो डेफिनेटली आपका जो आंसर है उसमें इसके मल्टीपल्स आपको मिलेंगे। 98 का हमने एक प्राइम फैक्टराइजेशन करा तो हमारे पास आया सेवन मल्टीपल, तो हमने OPTIONS में देखा कि सेवन मल्टीपल हमें कहाँ मिल रहा है, तो सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर बी ऐसा था जिसमें आपको सेवन का मल्टीपल मिल रहा था, तो ये हो जाएगा हमारा सही आंसर। अगर ये सीरीज़ आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.